Hi everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach. कैसे हैं सब लोग? इजी अंग्रेजी सीरीज को अभी हम लोग और ज़्यादा कंटिन्यू करने वाले हैं और आज इस टॉपिक पर बात करेंगे जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, removal of too. तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी इस टॉपिक को लेके, तो फिर ऑफकोर्स आई थॉट कि इस टॉपिक को भी आपके साथ में डिस्कस किया जाएगा और बिल्कुल क्लियरली इसको समझा जाएगा, बिकॉज ईजी अंग्रेजी सीरीज़ का काम ही ये है कि एक एक छोटा छोटा टॉपिक ग्रामर का जिसमें आप कंफ्यूज हो रहे हैं वो टॉपिक मैं आपके सामने लेकर आऊँगी। तो आइए आज ये जो टॉपिक है इसको क्लियर कर लेते हैं, आ, समझ लेते हैं कि टू का इंपॉर्टेंस क्या है और इसको हम लोग चेंज क्यों कर रहे हैं और किस तरीके से एक्सरसाइजेस बनाई जाती हैं। ठीक है, चलिए तो मेनली removal too की जो एक्सरसाइजेज है इसको हम लोग दो तरीके से बनाएंगे बच्चों, दो तरीके के कॉन्सेप्ट को आज समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि टू का मीनिंग क्या होता है। टी डबल ओ टू की बात हो रही है, है ना, टू मच वैसा वाला। तो ये जो टू होता है इसका क्या मीनिंग होता है? बहुत ज़्यादा, extreme, too weak, extremely weak, too fat, extremely fat, उसकी बात हो रही है। तो ये वो वाला टू है। तो क्या अब कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि क्या मैं इस बात को किसी और तरीके से बोल सकती हूँ क्या, दैट इज इट, इतनी सी बात है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जब मैंने आपको ईजी अंग्रेजी की शुरुआत करी थी और एक आपको एक बार uh, पूरी बेसिक ग्रामर का, बेसिक नहीं sorry, basic to advance grammar का एक चार्ट दिखाया था और बताया था कि इंग्लिश में ग्रामर होती कैसी है और किस तरीके से पढ़नी होती है। उसमें मैंने आपको एक टॉपिक दिखाया था ट्रांसफॉर्मेशन का। क्या मीनिंग था उसका? ट्रांसफॉर्मेशन मतलब बदलाव, चेंज। सेंटेंस के स्ट्रक्चर में चेंज कर दीजिए लेकिन उसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, इसको कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। अब ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है ये बहुत तरह की होती है बच्चों। एक्टिव से पैसिव में ट्रांसफॉर्म करना भी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, एडजेक्टिव की डिग्रीज को चेंज करना भी ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो देखो आप देखोगे इनमें ना यही होगा, यहाँ आपको एडजेक्टिव दिखाई देगा और वहीं पर जाके हमको चेंज करना होता है। आगे आने वाले एग्जाम्पल्स में भी आपको एक एडजेक्टिव दिखेगा। देखिए यहाँ आपको एडजेक्टिव दिख रहा है, इस सेंटेंस में एडजेक्टिव है फैट, इसमें एडजेक्टिव है the day is too hot, है ना। इसके अलावा और क्या होगा, एडवर्ब भी हो सकता है, जैसे कि ही केम, आया तो सही पर टू लेट, है ना। आने की जो उसकी जो रीज़न था या जो वो आया है उसकी एक्सटेंड अगर देखेंगे तो कैसी थी, बहुत लेट आया। तो एडजेक्टिव या एडवर्ब होता है और उससे पहले टू लगा होता है और इसी टू के साथ में हमको क्या है, चेंज करना सीखना है। तो टू किस तरीके से चेंज किया जा सकता है किसी भी सेंटेंस में, ये आज हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, चलिए तो कुछ रूल हैं इसके जो हम याद कर लेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया हम लोग दो टाइप से करेंगे। तो पहली वाली स्लाइड पे आपको टाइप वन के सेंटेंसेस दिखेंगे और दूसरी जो स्लाइड है यहाँ पे हम लोग टाइप टू का सेंटेंस बनाना सीखेंगे। ठीक है, दो तरीके के सेंटेंसेस हम लोग सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले आ जाते हैं टाइप वन के ऊपर।
कि हम लोग इस टू को अपने सेंटेंस से कैसे रिमूव कर सकते हैं। अब रिमूव करना है तो इसकी जगह पे कुछ और लगाना पड़ेगा, और लगाना भी ऐसे है कि आपकी जो मीनिंग है सेंटेंस का वो चेंज ना हो। वाह भाई वाह, क्या बात है, ये तो एक वही वाली बात हो गई, ये पहेली हो गई। अब आप बताइए इस सेंटेंस को चेंज करके दिखाइए, लेकिन इसका मीनिंग नहीं बदलना चाहिए, टू हट जाना चाहिए बट मीनिंग नहीं बदलना चाहिए। एक होता है ना वो तीली वाला, कि तीली, जो माचिस की तीलियाँ होती है, स्टिक्स होती हैं, उनको हिलाइए और नंबर चेंज कर दीजिए, <laughs> वैसा कुछ है ये। तो टू आपको हटा देना है लेकिन मीनिंग नहीं चेंज होना। तो कैसे कर सकते हैं इन वाले सेंटेंसेस को करने का मैं आपको तरीका बताती हूँ। सेकंड टाइप जो है उसका तरीका अलग है, इस वाले का अलग है। तो देखो जो हमें, हमें यहाँ पे करना क्या है, मान लीजिए क्वेश्चन है राम इज टू फैट, ठीक है, तो मेरा सब्जेक्ट और वर्ब तो सेम रहेगी, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकती क्योंकि मुझे टू हटाना है। मैंने लिखा राम इज, अब मुझे टू नहीं लगाना, टू का मतलब था एक्सट्रीमली, मतलब क्या मैं ये भी बोल सकती हूँ कि जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा बोल सकती हूँ कि नहीं बोल सकती? मैं बहुत ज़्यादा मोटी हूँ, मैं कितनी मोटी हूँ, जितनी होनी चाहिए एक लड़की का वज़न या, अ, फिगर उससे ज़्यादा, तो रिक्वायर्ड से ज़्यादा है ना, जितनी रिक्वायरमेंट है, मोर देन दैट। अब मोर क्या है, what is more, much more, most, comparative degree है। इसका मतलब जो भी एडजेक्टिव मेरे पास में है मुझे उसी की कंपैरेटिव डिग्री ढूंढनी पड़ेगी और वहाँ देन लगाकर मैं बता दूँगी this is more than required, fatter than required. दूसरा क्या है, हॉटर देन रिक्वायर्ड, और मेरा सेंटेंस बन जाएगा। हिंदी में तो सही था तो इंग्लिश में भी सही होगा। तो मैं बोलूंगी राम इज फैटर, ठीक है, राम कैसा है, फैटर है, कितना, देन रिक्वायर्ड, जितनी रिक्वायरमेंट है, आर कैपिटल ले लेंगे, जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा। क्लियर हो गया, स्पेलिंग सही लिखेंगे, बन गया जी। ऐसे ही मैं बना सकती हूँ the day, the day is too hot, तो मैं बोलूंगी द डे इज, इतना तो देखो एज इट इज लिखना ही पड़ेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है, हॉटर देन रिक्वायर्ड। अच्छा, रिक्वायर्ड की जगह एक और वर्ड होता है जो हम लोग यूज कर सकते हैं, वो होता है प्रॉपर, देन प्रॉपर। प्रॉपर क्या होता है, सेम वर्ड एज रिक्वायर्ड, इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, प्रॉपर, जितना प्रॉपर चाहिए उससे थोड़ा ज्यादा है। ही केम टू लेट, कैसे बनाएंगे इसको, है ना, जो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है वो क्या है, ही केम टू। अब आप लोग बताइए मुझे, आप लोगों को ये चीज समझ में आ रही है कि नहीं आई है, ठीक है। तो हम बोलेंगे ही केम टू लेट, ही केम लेटर देन रिक्वायर्ड, जितना ज़रूरत था उससे लेट आए। अब यहाँ चाहे आप रिक्वायर्ड लिखिए, चाहे आप प्रॉपर लिखिए, कुछ भी लिखिए। चैट सेक्शन में मुझे हर बच्चा लिख के देगा कि आप लोग क्या लिखने वाले हैं। जल्दी बताइए क्या लिखेंगे सब लोग, मुझे चैट सेक्शन में इसका आंसर देंगे, ठीक है। एवरीवन आंसर करिए चैट सेक्शन में, आपको रिक्वायर्ड लिखना है या प्रॉपर लिखना है, क्योंकि एक्चुअली आप कुछ भी लिख सकते हैं। कितना इजी है देखिए ये वाला जो आपको करने का तरीका है। तो सिंपल सिंपल ऐसे ही होता है। डिग्रीज भी चेंज करनी होती है, एडजेक्टिव की डिग्री भी चेंज करनी होती है। एक ही सेंटेंस को मैं तीन तरीके से बोल सकती हूँ, पॉजिटिव डिग्री में, कंपैरेटिव डिग्री में, सुपरलेटिव डिग्री में। इसकी भी मैं एक वीडियो लेकर आऊंगी इजी अंग्रेजी पर। अगर आप लोग मुझे अभी देख रहे हैं तो एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, याद दिला देना कि मैम आपने कहा था आप दोगे वीडियो दे दीजिए ज़रा, ठीक है। तो मैं उसकी भी वीडियो जल्दी से आपको डाल के दूंगी। ये क्लियर है? सीसी लिखेंगे एक बार चैट सेक्शन में, सब लोगों को क्लियर है तो, क्योंकि अब हम लोग इसके सेकंड टाइप पे बढ़ने वाले हैं। सेकंड टाइप में क्या होता है, सेंटेंस ना बड़ा इंटरेस्टिंग सा होगा बच्चों। सेंटेंस कुछ आपका आ, दिखने में इस तरीके से होगा जिसमें मैं आपसे कहूंगी he is too small to climb, है ना, क्लाइंब द ट्री या कुछ भी मैं बोल सकती हूँ, जो भी मेरा मन करेगा वो मैं बोलूंगी। He is too small to climb, वो इतना छोटा है लड़का कि वो क्लाइंब नहीं कर सकता, बच्चा है वो, है ना। या फिर रीड, ऐसे लिख लो, सिंपल से लिख लेते चलो, he is too small to read. अभी वो बहुत छोटा है, यंग है, स्मॉल की जगह भी यंग वर्ड यूज कर लेते तो ज़्यादा सही रहेगा ताकि हम लोग इसको करेक्ट फ्रेम बना बना सकें। He is too young to read, इतना छोटा है अभी कैसे पढ़ाई करेगा भाई। अब देखो यहाँ पे मुझे कौन सा टू हटाना है, ये वाला, और इसके साथ साथ ये भी हट जाएगा, दोनों टू हट जाएंगे, लेकिन हमारा जो एक्चुअल टॉपिक होता है वो रिमूवल टू वाला होता है। अब इसमें ना हमें कुछ और चेंजेस करने पड़ेंगे क्योंकि ये जो सेंटेंस है उस वाले सेंटेंस से अलग है। वहाँ जो हमने टाइप वन किया था इसमें आपने देखा होगा सिंपल सिंपल सेंटेंसेस हैं जहाँ एक ही बार टू है और हमने कर दिया। यहाँ पे क्या है, इन्फिनेटिव वाला टू भी है और एक्सट्रीमली वाला टू भी है। इनकी एक्सरसाइजेस अलग होती है। मैं एक बार आपको रूल समझाऊंगी फिर हम लोग सॉल्व करना शुरू करेंगे। क्वेश्चन को एक बार पढ़ेंगे और अपनी लैंग्वेज में इसको एक बार बनाने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन है he is too young, too young, extremely young to read. मतलब वो इतना बच्चा है अभी, यंग है कि वो पढ़ ही नहीं सकता। पढ़ ही नहीं सकता को ही हमें इंग्लिश में लिखना है, that he can not read. बन गया, सिंपल। अब इसके रूल्स हैं वही हम लोग देख लेते हैं। तो ही और इस तो हम एज इट इज लिख देंगे क्योंकि इसमें हमें कुछ चेंज नहीं करना। अब टू को हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं सो में, ही इज सो यंग, ठीक है, क्योंकि too and so makes the same sense, और क्योंकि हम इसको और ज्यादा एक्सप्रेस कर देंगे आगे तभी हमारा सो से काम चल जाएगा। So he is so young that, हमको कंजक्शन लगाना पड़ेगा बताने के लिए दैट He is so young that to read, मतलब कि वही उसी बच्चे की बात हो रही, तो प्रोनाउन फिर से लगेगा, ही नहीं पढ़ सकता, कैन नॉट, नेगेटिव हो जाएगा सेंटेंस, रीड द बुक, जो भी कुछ है लास्ट में बन गया। आप देखो इसमें कुछ चीजें ध्यान देंगे। ऊपर वाला जो सेंटेंस है ये एक सिंपल सेंटेंस है बच्चों, सिंपल कॉम्प्लेक्स पढ़ाई थी याद है, सिंपल सेंटेंस है। He is too young to read, simple sentence. He is so young that conjunction आ गया, ही कैन नॉट रीड, दो क्लॉजेज हो गए, एक क्लॉज ये हो गया, एक क्लॉज हो गया, कॉम्प्लेक्स बन गया। तो सिंपल से कॉम्प्लेक्स भी बनाया जा सकता है। जब आप ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ते हो ना, ट्रांसफॉर्मेशन एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस, वहाँ बहुत तरीके की एक्सरसाइजेज होती है, जिसमें एक एक्सरसाइज ये है सिंपल से कॉम्प्लेक्स बन गया, और ध्यान दीजिए पॉजिटिव से नेगेटिव भी बन गया। तो एक affirmative sentence, he is too young to read, affirmative है, मैंने नेगेटिव उसमें कुछ नहीं बोला, लेकिन उसको मैंने दूसरी तरीके से बनाया तो मेरा सेंटेंस नेगेटिव हो गया। He is so young that he can not, not आ रहा है देखो सेंटेंस में, तो एक एफर्मेटिव सेंटेंस नॉट भी बन सकता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि इस पॉजिटिव एफर्मेटिव सेंटेंस का मीनिंग भी सही है और इसका मीनिंग भी सही है। मैंने मीनिंग के साथ कोई खेल नहीं किया है, छेड़खानी नहीं की है, meaning is still same, only the structure is change. तो क्या मैं बोल, यस में आंसर देंगे चैट सेक्शन में, क्या मैं बोल सकती हूँ कि मैंने एक एफर्मेटिव सेंटेंस को नेगेटिव में कन्वर्ट किया है, यस और नो? क्या मैंने एक सिंपल सेंटेंस को कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट किया है, यस और नो? बस हो गया। अभी इसके कुछ एग्जाम्पल्स है वो हम लोग और पढ़ लेते हैं। कभी-कभी ना कुछ और भी आ जाता है एग्जाम में, या मतलब, अ, एक्सरसाइजेज में हम घूम जाते हैं कि ये तो मैम ने नहीं बताया। I am too weak to run, कैसे बनाएंगे? I am so weak that, ये स्ट्रक्चर आप लोग याद कर लेंगे, सेम सब्जेक्ट फिर से लग जाता है, आई कैन नॉट रन, कर लेंगे। चलिए दूसरा करिए, he is too fat to play, he is so fat, वहां पे हमने सेकंड डिग्री कर दी थी, जो पहला वाला टाइप सीखा था ना, देन लगा के बनाया था, ये वाले नहीं है, ये अलग टाइप से है, तो यहाँ पे फैट का फैट ही रहेगा, लेकिन he is so fat that he can not, वहां आई था यहाँ ही है, प्ले। अच्छा हमेशा कैन नॉट ही लगेगा क्या? नहीं, कुड नॉट भी लग सकता है अगर सेंटेंस पास्ट में होगा। मान लीजिए यहाँ इज की जगह वॉज लिखा होता, ठीक है, तो ये भी इसकी जगह वॉज हो जाता और ये कैन की जगह कुड हो जाता, अगर लिखा होता तो कुड नॉट हो जाएगा। क्लियर हो गया सब लोग के लिए? क्लियर है ये? और करते हैं, he is too dull for dancer, dance या फिर डांसिंग, वो इतना डल है कि वो डांस नहीं कर सकता, तो वो एक डांसर बनने के लायक नहीं है। So he is so dull, he is so dull that he can not be a dancer, है ना। कॉम्प्लेक्स भी बनाना है ना तो लिखना पड़ेगा दैट ही पास्ट तो नहीं था ना, हाँ, can not be a dancer, वो डांसर बन ही नहीं सकता। क्लियर हो गया, बना पाएंगे। The night is very cold for me. अब ये थोड़ा देखो अलग स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग पैसिव वे में भी बना सकते हैं। तो हम बोलेंगे the night is so cold, the night is so cold for me नहीं लिखेंगे, बोलेंगे कि मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रही, नाइट इतनी ठंडी है कि मेरे से बर्दाश्त ही नहीं हो रहा, तो हम बोलेंगे the night is so cold that I can not bear it. अब आप बोलोगे मैम ये स्ट्रक्चर तो थोड़ा अलग है। देखो हिंदी में आप लोग, हम हिंदी भाषी लोग हैं, हमारे लिए इतना फ़ायदा है कि हम लोग उसको अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके देखेंगे तो इसका यही मतलब है। Night is too cold to bear, too cold for me, मतलब फॉर मी कोल्ड का क्या मतलब हुआ, इतनी कोल्ड है कि मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रहा भाई, तो उसको इंग्लिश में लिखना है। तो हम बोलेंगे the night is so cold that I can not bear it. ठीक है, तो ये आपकी क्या हो गई, एक स्ट्रक्चर है जो आपको बनाना आना चाहिए। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, सो लगेगा ही लगेगा, दैट लगेगा ही लगेगा, कैन नॉट लगेगा ही लगेगा, बाकी सेंटेंस के हिसाब से चेंज करते जाएंगे। और इसीलिए मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं ताकि आप ये ना बोलो कि मैम तो सिंपल सिखा के चली गई और ये एग्जाम्पल हमें करने नहीं आ रहे। इससे ज़्यादा कुछ नया नहीं होता। This is the last option. दो और हैं, ये आपका होमवर्क रहेगा बच्चों, ये आपको मुझे होमवर्क में देना है, चैट सेक्शन में या कमेंट सेक्शन में, वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर देना है इसका। ये और बना लेते हैं। The ice cream is too cold for you, same वही, the ice cream is so cold, वहाँ फॉर मी था, यहाँ फॉर यू है। हर तरीके का एग्जाम्पल दे दिया ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। The ice cream is so cold that for me नहीं है, फॉर यू है, तो बोलेंगे you can not eat it, है ना। आइसक्रीम इतनी ठंडी है कि तुम खा नहीं सकते। अब आइसक्रीम मौसम था तो बियर करना है, राइट, आइसक्रीम है तो खानी है, तो अपने आप से लिख दीजिए इतनी ठंडी है कि आप खा नहीं सकते। अच्छा, ये है आपका होमवर्क। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। कमेंट सेक्शन में सब लोग मुझे बताएंगे removal of too आपको करना आ गया है या नहीं, और इसका करेक्ट आंसर क्या है, मैं चेक करूंगी। तो याद से सब लोगों ने आंसर देना है। टेक केयर एवरीवन, बाय।